Electronics and mechanic study YouTube channel में आप लोगों का स्वागत है। दोस्तों, हमारी जो क्लास चल रही है ITI Fitter वालों की फर्स्ट ईयर की क्लास है। और दोस्तों, इससे पहले हमने जो क्लास करवा दी पार्ट तीन करवा दी है। अगर आपने उन वीडियो को नहीं देखा, उन वीडियो को ज़रूर देखें। तो हमारी जो प्लेलिस्ट बनी है fitter first year important question के नाम से, आप वहां जाकर उन सभी वीडियो को अच्छे से और देख सकते हैं। आज जो हमारा पार्ट फोर है। और दोस्तों, आपसे एक ही रिक्वेस्ट है, अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन घंटी को जरूर प्रेस करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा स्टडी ग्रुप में ज़रूर शेयर करें, जिससे कि अन्य छात्रों को भी इस वीडियो का लाभ मिल सके। तो दोस्तों, क्वेश्चन को हम स्टार्ट करते हैं। तो क्वेश्चन दिया गया है, इस वी ब्लॉक का नाम क्या है। तो आपके सामने एक वी ब्लॉक का चित्र दिया गया है, इस ब्लॉक का आपको नाम बताना है क्या है, ये आप देख सकते हैं यहाँ पर। तो इसका जो चार ऑप्शन है ये आपकी स्क्रीन पर ये है, आपको बताना है इसका राइट आंसर कौन सा है। तो इसका जो करेक्ट आंसर दोस्तों हमारा option number B is right answer. इसे बोलते हैं single level single groove V block बोलते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, संयोजन सेट यानी कॉम्बिनेशन सेट में जो एक्स के रूप में चिन्हित भाग का आपको नाम बताना है क्या है। तो आप देख सकते हैं चित्र को अच्छे से, और जो एक्स से चिन्हित आपको ये भाग दिख रहा है इसका आपको नाम बताना है। तो आपके सामने ये चार ऑप्शन है, आप बताएं इसका कौन सा राइट होगा चार ऑप्शन में से जल्दी से। तो इसका जो करेक्ट आंसर दोस्तों हमारा option number B is right answer, इसको बोलते हैं स्क्राइबर, इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर, राउंड बार के केंद्र को खोजने के लिए किस कैलिपर का उपयोग किया जाता है। तो आपके सामने चार ऑप्शन है, आप बताएं इसका राइट आंसर कौन सा है दोस्तों। तो इसका जो राइट आंसर दोस्तों हमारा है option number B is right answer है, यानी वर्नियर कैलिपर्स। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, छेनी में ए से जो चिन्हित कोण का नाम आपको बताना है क्या होगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर चित्र में ए मतलब होता है दोस्तों अल्फा, तो यहाँ पर जो इसका कोण क्या है ये बताना है कौन सा कोण है। तो आपके सामने चार ऑप्शन है, इनमें से बताना है राइट आंसर कौन सा है। तो इसका जो राइट आंसर दोस्तों हमारा ऑप्शन नंबर डी, इसे बोलते हैं निकासी कोण बोलते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, घुमावदार ग्रूवेज को काटने के लिए किस छेनी का उपयोग किया जाता है। तो आपके सामने चार ऑप्शन से दिए गए हैं, आपको बताना है इसमें से कौन सा राइट आंसर होगा।
तो इसका जो करेक्ट आंसर दोस्तों हमारा है option number D is right answer. इसे बोलते हैं हाफ राउंड नोज छेनी बोलते हैं। अगला क्वेश्चन है कि मार्किंग उद्देश्य के लिए उपयोग किए जाने वाले हथौड़े का वजन क्या है। तो आपके सामने यहाँ पर चार ऑप्शंस मिलेंगे, आपको बताना है इसमें से कौन सा राइट है। तो इसका जो राइट आंसर दोस्तों हमारा ऑप्शन नंबर बी है, 250 ग्राम। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है कि विकर्ण फाइलिंग के अनुचित तरीके के का प्रभाव क्या है। तो आपके सामने चार ऑप्शन है, आप बताएं इसका राइट आंसर कौन सा होगा। तो इसका जो राइट आंसर दोस्तों हमारा ऑप्शन नंबर फर्स्ट, असमान फिनिश सतह। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, वेल्डेड जॉइंट और कॉस्टिंग से अतिरिक्त धातु को हटाने के लिए किस छेनी का उपयोग किया जाता है। तो आपके सामने चार ऑप्शन है, आप बताएं इसका राइट आंसर कौन सा है। और दोस्तों हमारी ये क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा स्टडी ग्रुप में ज़रूर शेयर करें। तो उसका जो राइट आंसर दोस्तों हमारा ऑप्शन नंबर फर्स्ट है, फ्लैट छेनी का उपयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन है कि इस फाइल का आपको नाम बताना, आपके सामने चित्र दिया गया, आप इसे अच्छे से देख लें और इसके ये ऑप्शन आपको बताना इसमें से कौन सा राइट है। तो इसका जो राइट आंसर दोस्तों हमारा ऑप्शन नंबर फर्स्ट, इसे बोलते हैं रोटरी फाइल बोलते हैं। अगला क्वेश्चन है, फाइल के फेस पर चौक क्यों लगाया जाता है। तो आपके सामने चार ऑप्शंस हैं, आपको बताना इसमें से कौन सा राइट होगा। तो इसका जो राइट आंसर दोस्तों हमारा option number C is correct answer. इसमें लगाया था पेन पेनिट्रेशन और पिनिंग को कम करने के लिए लगाया जाता है। अगला क्वेश्चन है कि फाइन पिच हेक्सा ब्लेड का उपयोग क्या है। तो आपके सामने ये चार ऑप्शन है, आप बताएं कौन सा राइट होगा इसमें से। तो इसका जो राइट आंसर दोस्तों हमारा है ऑप्शन नंबर डी, कंड्यूट और अन्य पतली ट्यूबों को काटने के लिए।
अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा कि M ten into one point two five के लिए टैप ड्रिल साइज की गणना करना। तो इसमें जो राइट आंसर दोस्तों हमारा है ऑप्शन नंबर फर्स्ट होगा eight point eight M M. अगला क्वेश्चन है कि एक ड्रिल में फ्लूटेस के बीच के भाग का क्या नाम होता है। तो आपके सामने चार ऑप्शन है, आप बताएं उसका नाम क्या है। तो इसका जो राइट आंसर दोस्तों हमारा है ऑप्शन नंबर बी, इसे बोलते हैं वेव। अगला क्वेश्चन है इस वर्नियर बेवेल प्रोटेक्टर की रीडिंग क्या है। तो आपके सामने चित्र दिया गया उसे आप देखें, यहाँ देख सकते हैं, इसकी आपको रीडिंग बतानी है यहाँ पर देख के। चार ऑप्शन सी रहे आपके। तो इसका जो राइट आंसर हमारा ऑप्शन नंबर सी है एक सौ सत्तावन डिग्री और तीस मिनट। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है कि बाहरी माइक्रोमीटर का कौन सा भाग मापने की सतह के बीच एक समान दबाव सुनिश्चित करता है। तो आपके सामने चार ऑप्शन है, आप बताएं इसका राइट आंसर कौन सा होगा। तो इसका जो राइट आंसर दोस्तों हमारा है option number D is correct answer है, यानी कि रचेट स्टॉप। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, वर्नियर वाइट गेज का कौन सा पार्ट मुख्य स्लाइड का एक इंटीग्रल पार्ट है। तो आपके सामने चार ऑप्शंस दिए गए हैं, आपको बताना है इसमें से कौन सा राइट होगा। तो इसका जो राइट आंसर हमारा ऑप्शन नंबर फर्स्ट है, इसे बोलते हैं जॉ। अगला क्वेश्चन है माइक्रोमीटर का सिद्धांत क्या है। तो आपके सामने चार ऑप्शन है, आप बताएं कौन सा राइट है इसमें से। तो इसका जो राइट आंसर हमारा है ऑप्शन नंबर बी, स्क्रू और नट। अगला क्वेश्चन है डेप्थ माइक्रोमीटर द्वारा ज़्यादा रेंज की गहराई को कैसे मापा जाता है। मतलब चार ऑप्शन है, आप बताएं इसमें से राइट आंसर, मतलब कैसे नापा जा सकता है। तो इसका जो राइट आंसर दोस्तों हमारा है ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है, यानी एक्सटेंशन रॉड के एक सेट के द्वारा। अगले क्वेश्चन दिया गया है इंच माइक्रोमीटर में इसकी रीडिंग क्या है। तो आपको चित्र दिया गया है, इसमें इंच माइक्रोमीटर में आपको रीडिंग बतानी है। तो आपके सामने चार ऑप्शन है, इनमें से आपको बताना है करेक्ट कौन सा होगा।
तो इसका जो राइट आंसर दोस्तों हमारा ऑप्शन नंबर बी है, इसका मतलब है 0.787 होगी इसकी रीडिंग। अगला क्वेश्चन दिया गया है, मापने के दौरान बेवेल प्रोटेक्टर का कौन सा हिस्सा इंक्लाइंड सतह के कांटेक्ट में होता है? तो आपके सामने चार ऑप्शन दिए गए हैं, आपको बताना करेक्ट आंसर कौन सा है। तो इसका जो राइट आंसर दोस्तों हमारा option number C is right answer, blade इसका करेक्ट आंसर है। अगले क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा कि ड्रिलिंग मशीन में कौन सा भाग विभिन्न गति प्राप्त करने के लिए है। तो आपके सामने चार ऑप्शंस हैं, आप बताएं इसका राइट आंसर। तो दोस्तों इन क्वेश्चनों को अच्छे से याद कर लें, आपका सीबीटी 100% ही से क्लियर हो जाएगा। तो इसका जो राइट आंसर हमारा ऑप्शन नंबर सी है, स्टेप पुल्ली इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, पेडस्टल ग्राइंडर में एक्स के रूप में चिन्हित जो भाग है उसका आपको नाम बताना है। तो आप देख सकते हैं चित्र में क्या है और ये रहे चार ऑप्शन। इसका जो राइट आंसर दोस्तों है हमारा ऑप्शन नंबर फर्स्ट है, टूल रेस्ट से जो चिन्हित है भाग एक्स है। अगला क्वेश्चन है, इस फाइल का आपको नाम बताना जो चित्र में दिया गया है और ये रहे आपके चार ऑप्शन। तो इसका जो राइट आंसर दोस्तों हमारा ऑप्शन नंबर बी, इसे बोलते हैं रास्प कट फाइल। अगला क्वेश्चन है, अगर वाइज हैंडल को ज़्यादा टाइट कर दिया जाए तो क्या होगा? तो आपके सामने यहाँ चार ऑप्शन है, आप बताएं इसका राइट आंसर कौन सा है। तो इसका दोस्तों करेक्ट आंसर हमारा ऑप्शन नंबर फर्स्ट है, इसे बोलते हैं स्पिंडल की क्षति। अगला क्वेश्चन दिया गया, कौन सा कैलिपर आयामों का फाइल एडजस्टमेंट प्रदान करता है? तो आपके सामने यहाँ चार ऑप्शंस हैं, आप देख सकते हैं। तो इसके जो राइट आंसर हमारा ऑप्शन नंबर डी है, स्प्रिंग जॉइंट कैलिपर। अगला क्वेश्चन है, बड़े क्रॉस सेक्शन एरिया को काटने के लिए किस मेटल कटिंग सॉ का उपयोग किया जाता है? तो आपके सामने चार सौ दिए हैं, इनमें से आपको बताना है कौन सा है राइट आंसर।
तो इसका जो राइट आंसर दोस्तों हमारा ऑप्शन नंबर सी है, सर्कुलर सॉ का उपयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, मार्किंग टेबल को कॉस्ट आयरन से क्यों बनाया जाता है? तो आपके सामने चार ऑप्शन है, आप बताएं इसका राइट आंसर कौन सा है। तो राइट आंसर हमारा ऑप्शन नंबर फर्स्ट है, स्वयं लुब्रिकेशन। अगला क्वेश्चन है, इस गेज का नाम क्या है? तो आपके सामने गेज दिया गया है यहाँ पर चित्र में, इस गेज का आपको नाम बताना है और ये रहे आपके चार ऑप्शंस। तो इसका जो करेक्ट आंसर दोस्तों हमारा है ऑप्शन नंबर फर्स्ट, इसे बोलते हैं बेवल गेज। अगला क्वेश्चन है, किस फाइल का उपयोग डाई और मोल्ड के निर्माण के लिए उपयोग किया जाता है? तो आपके सामने चार ऑप्शंस हैं। तो इसका जो करेक्ट आंसर दोस्तों हमारा है ऑप्शन नंबर फर्स्ट है, रोटरी फाइल इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन दिया गया है, फाइलों के बीच दांतों के बीच फंसी धातु की चिप्स को हटाने की विधि क्या है? तो आप बताएं इसमें से चार ऑप्शन में से कौन सी विधि है। तो इसका जो राइट आंसर दोस्तों हमारा ऑप्शन नंबर सी है, कॉपर स्ट्रिप। अगला क्वेश्चन है, छोटे-छोटे कार्य जिसमें फाइलिंग या ड्रिलिंग की आवश्यकता होती है उनको पकड़ने के लिए किस वाइस का उपयोग किया जाता है? तो आपके सामने चार ऑप्शन है, आप बताएं कौन सी वाइस का उपयोग किया जाता है। तो इसका जो राइट आंसर हमारा ऑप्शन नंबर डी है, टूल मेकर वाइज। अगला क्वेश्चन है, किस हैक्सॉ ब्लेड का उपयोग घुमावदार रेखाओं के साथ काटने के लिए किया जाता है? तो आपके सामने यहाँ चार ऑप्शन है, आप बताएं इसका राइट आंसर कौन सा है। तो इसका जो करेक्ट आंसर दोस्तों हमारा ऑप्शन नंबर सी है, लचीला ब्लेड। अगला प्रश्न है, किस छेनी का उपयोग की वे काटने के लिए किया जाता है? तो आपके सामने चार ऑप्शन है, आप बताएं इसका कौन सा करेक्ट होगा।
तो इसका जो राइट आंसर हमारा ऑप्शन नंबर बी है, क्रॉस कट छेनी का उपयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन है कि हथौड़े में चिन्हित जो एक्स भाग है उसका आपको क्या बताना है, नाम बताना है। तो आप चित्र में देख सकते हैं, यहाँ देख सकते हैं, और ये रहे आपके चार ऑप्शन, आप बताएं इसका करेक्ट आंसर कौन सा है। तो राइट आंसर हमारा ऑप्शन नंबर फर्स्ट है, पिन। अगला प्रश्न है, छेनी की धार पर क्राउनिंग का उद्देश्य क्या है? तो आपके सामने यहाँ पर चार ऑप्शन है, आप बताएं कौन सा उद्देश्य होगा इसमें से। तो इसका जो राइट आंसर हमारा है option number B is right answer, कोनों की खुदाई को रोकें। अगला क्वेश्चन है, धातु काटने की प्रक्रिया में टूल को वर्क सरफेस से रगड़ने को कैसे रोकें? तो आपके सामने यहाँ पर चार ऑप्शन है, आप बताएं इसका राइट आंसर कौन सा है। तो इसका जो राइट आंसर हमारा ऑप्शन नंबर सी है, क्लियरेंस कोण को बढ़ाकर। अगला क्वेश्चन है, धातु की उस प्रॉपर्टी का नाम बताएं जो शॉक या इम्पैक्ट को सहन कर सके। तो आपके सामने चार ऑप्शंस हैं, आपको इनमें से बताना राइट आंसर कौन सा होगा। तो इसका जो राइट आंसर दोस्तों है हमारा ऑप्शन नंबर डी, टफनेस। अगला क्वेश्चन है, कौन सा पार्ट मेजरिंग फेस है जो बाहरी माइक्रोमीटर के फ्रेम में फिट होता है? तो आपके सामने चार ऑप्शन है, बताएं कौन सा पार्ट है। तो इसका जो राइट आंसर हमारा है ऑप्शन नंबर फर्स्ट करेक्ट है, एनविल। अगला क्वेश्चन है, इस माइक्रोमीटर का आपको नाम बताना। तो आप देख सकते हैं चित्र में इस माइक्रोमीटर का नाम क्या होगा, और ये रहे चार ऑप्शन। तो इसका जो राइट आंसर हमारा ऑप्शन नंबर फर्स्ट है, इसे बोलते हैं डेप्थ माइक्रोमीटर बोलते हैं। अगला क्वेश्चन है कि मशीन स्पंडल पर ड्रिलिंग चक को कैसे पकड़ा जाता है? तो आपके सामने चार ऑप्शन है, आप बताएं इसका राइट आंसर कैसे पकड़ा जाता है। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हमारा है ऑप्शन नंबर फर्स्ट, आर्बर द्वारा पकड़ा जाता है।
अगला क्वेश्चन है कि कौन सी ड्रिलिंग मशीन में स्पिंडल हेड को कॉलम के पास और दूर करा जाता है? तो आपके सामने यहाँ पर चार ऑप्शंस हैं, आपको बताना है इसमें से कौन सा राइट होगा। यहाँ पर देख सकते हैं, तो उसका जो राइट आंसर हमारा है option number C, radial drilling machine. अगला क्वेश्चन है किस स्क्रू थ्रेड में क्रेस्ट और रूट को राउंड किया जाता है? तो आपके सामने चार ऑप्शन है, आप बताएं इसका राइट आंसर कौन सा होगा। तो इसका जो राइट आंसर हमारा option number C is right answer, B S W धागा। अगला क्वेश्चन है इस टेप रिंच का क्या नाम है? तो आपके सामने टेप रिंच दिया गया, इसका आपको बताना क्या नाम होगा। और ये रहे आपके चार ऑप्शन। तो इसका जो राइट आंसर दोस्तों हमारा है option number B right answer, इसे बोलते हैं सॉलिड टाइप टेप रिंच। अगला क्वेश्चन है कि टेप ड्रिल साइज की गणना करने का आपको सूत्र बताना है क्या है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं चार ऑप्शन दिए गए हैं, आपको बताना है करेक्ट आंसर कौन सा होगा। तो इसका जो राइट आंसर दोस्तों हमारा option number first is correct answer, यानी टेप ड्रिल साइज बराबर मेजर डिया इन माइनस टू इंटू गहराई। तो दोस्तों हमारा ये पार्ट यहीं कंप्लीट होता है, मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में। Thank you for watching this video. जय हिंद, जय भारत।